करनाल के शीरी करनेश्वर महादेव मंदिर सेक्टर साथ में बाबा बंसी वाले के सानीद्धी में किये जा रही सालाना विशाल भढडारे के अवसर पर बड़ी संख्या में श्रदालू पहुचकर धर्म लाप्राप्त कर रही है इस अवसर पर शीव परसिद कथा वाचक गुनवान किया जिसमें श्रदालू ने कथा श्रवन कर अपने जीवन को सफल बनाया यहां हम आपको बता दे कि बाबा बंसी वाले के सानीद्धे में करनाल में हर वर्ष अटूट भंडारे का आयोजित किया जाता है एवं कई परकार के धार्मी कारेक्रम भी आयोजित किय जाते हैं इसी कड़ी में इस वर्ष सेक्टर 6 श्री सनातन धरम मंदिर से एक विशाल कलश्यात्रा निकाली गई उसके उपरांत श्री गनेश्वर महादेव मंदिर में श्रीमत भागवत कथा का गुनकान किया जा रहा है जिसमें दूर दूर से श्रदालू पहुंच रहे ह बाबा बंसी वाले की अपार कृपा से यह भंडारा लगबग एक सब्तहा तक यहां चलता है एक वुंकता का आयोजन किया जाता है देखे कता की कुजल किया मैंने तुलसी रखकर अपना समर्पन कर दिया अब मैं किसी और का न रहाँ अब तो मेरी जो प्रते क्रिया वो उनके लिए है तो इसकी तुलसी बिजार लगने है बहुत सारे चमतकार है तुलसी बहुत सारे इतिहास है कंठी माला की तो कंठी और तिलक जरूर जहर लखना चाहिए। तिलक से पता चल जाता है विक्ति कुन सी परंपरा से है। आज पता ही नहीं चलता है आप कौन सी रिक्षा लिए हो। कहां से रिक्षी तो हो। कौन सा मंत्र होगा। अलग-अलग तिलग की मर्यादा है एक होता है रामा नंडी तिलग एक होता है निम्बार की तिलग एक होता है रामा नुजी एक होता है हरी दासी एक हरी हित्वनसी योगा तो ऐसे वो सारे तिलग है जिनके तिलग के संकित से ही पता चल जाएगा यह कौन सी पाल्टी के बिख्ती है, ठपा है ना, जैसे कमल का कुछ को हो तो पता चल जाएगा है भाजबा के बैटे हैं, हाथ का पंजाव तो इसमाना जावेगा कॉंग्रिस के हैं, तो ऐसे ही ठपा भी होना चाहिए, तो पता चल जाएगा है कौन से दलके हैं, तो ब्रंद इसे ही लिटेस को पाने किने ये बल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल से लाइख, शेयर और सब्सक्राइब करें हैन्ने वाल